नमस्कार, Meenu's Zayka में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सर्दियां आ गई हैं और इस समय मार्केट में अब खूब हरी सब्जियां आएंगी, खूब पालक मेथी सब चीज़ें खूब आएंगी और हमारा भी मन करता है कि सर्दियों में बड़ों को बच्चों को खूब पालक खूब हरी सब्जियां खिलाई जाएं। यही मौसम होता है हरी सब्जियां और सब चीज़ें खाने का। तो Meenu's Zayka kitchen में आज हम बनाने वाले हैं ये दाल पालक की रेसिपी, जिसमें दाल भी है पालक भी है और एक बहुत पौष्टिक रेसिपी है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर बनाइएगा और मुझे बताइएगा कि ये कैसी लगी। मेरे चैनल पे आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दाल पालक तड़का बनाने के लिए मैंने एक कप चने की दाल ली है और चौथाई कप वन फोर्थ कप जो होता है वो मैंने मूंग छिलके वाली दाल ली है। और अगर आपके पास इस तरह के मेजरिंग कप्स नहीं है तो आप घर की कोई कटोरी सेट कर लीजिए। उस कटोरी से एक कटोरी आप चना दाल ले लीजिए और उसी कटोरी का चौथाई हिस्सा आप मूंग छिलके वाली दाल ले लीजिए। अब इस दोनों दालों को मैं एक बोल में डाल रही हूँ। मूंग छिलका दाल डालने से जो दाल पालक हमारा तड़के वाला बनेगा उसका टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा, इसलिए थोड़ी सी मूंग छिलका दाल जो है वो जरूर डालनी चाहिए। अब इन दोनों दालों को मैं अच्छे से तीन चार बार पानी से वॉश कर लेती हूँ। ये दोनों दाल मैंने रनिंग वाटर में अच्छे से वॉश कर ली है। बहुत पाउडर लगा होता है दाल के ऊपर, तो अच्छे से वॉश करनी ज़रूरी है। अब इसके अंदर मैं पानी डाल करके और इस दाल को एक से डेढ़ घंटे के लिए भीगने के लिए छोड़ दूंगी। दाल भीगी हुई होगी तो अच्छे से फूलेगी, अच्छे से पकेगी। तो दाल को भिगाना बहुत ज़रूरी है। अगर जल्दी है तो आप थोड़े से वार्म वाटर में कम से कम भी आधा घंटा तो भिगाइएगा। ये मैंने एक बड़े सी पालक की गड्डी ली थी जिसमें से मैंने सब जड़े वड़े निकाल के और खूब अच्छे से पालक को वॉश कर लिया है। और मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि हरी सब्जी जब भी हमें कट करनी हो उसे पहले वॉश करिए और फिर काटिए। अगर आप पहले काट लेंगे और फिर वॉश करेंगे तो उसके जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो सब निकल जाते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि हरी सब्जी को हमें पहले वॉश करना है और फिर उसको काटना है। तो मैंने ये पालक के सब पत्ते खूब अच्छे से रनिंग वाटर के अंदर वॉश कर लिए हैं। अब इनको मैं बारीक बारीक चॉप कर लूंगी। एक घंटा हो गया है, दाल हमारी खूब अच्छे से भीग गई है। ये देखिए मैं तोड़ रही हूँ तो ये आसानी से टूट रही है। इसको अब कुकर में डाल के हम बॉईल कर लेंगे। मैंने कुकर लिया है, इसमें ये पानी समेत हम दाल सारी डाल देंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, रंग अच्छा आएगा इससे। आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें नमक, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से खड़े गरम मसाले। तो ये दो मैंने तेज पत्ते लिए हैं वो मैं डाल रही हूँ। एक ये बड़ी वाली काली वाली जो मोटी इलायची होती है वो डाल रही हूँ। दालचीनी का टुकड़ा डाल रही हूँ। चार मैं इसके अंदर डाल रही हूँ लौंग और चार पांच ही मैं इसमें डाल रही हूँ काली मिर्च। तो ये साबुत वाला गरम मसाला जब हम इसके अंदर डालते हैं और जब दाल बॉईल होगी तो हमारी दाल एकदम खुशबूदार हो जाएगी। इन खड़े गरम मसालों का बहुत अच्छी महक इसके अंदर आएगी। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये एक चम्मच शुद्ध घी।
घी डालने से एक तो दाल हमारी टेस्ट तो एनहांस होगा ही होगा, दूसरा जो दाल है उसका पानी जो निकल के बाहर आता है वो निकल के बाहर नहीं आएगा। दाल में पानी हम इतना डालेंगे कि दाल के ऊपर इतना पानी रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना, बहुत कम भी नहीं रखना है। और दाल को इतना गलाना है कि दाना हमारा गल तो जाए लेकिन अलग अलग रहे, खड़ा खड़ा रहे, वो घुटे नहीं। मैं यहाँ पर चने की दाल और मूंग छिलका दाल दोनों यूज कर रही हूँ। और अगर आप चाहें तो इसे सिर्फ पालक और चने के दाल के साथ भी बना सकते हैं या सिर्फ मूंग छिलका दाल और पालक के साथ भी इसको बना सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ लिड और अब इसको हम दो सीटी लगा लेंगे। मैंने गैस पे कढ़ाई रखी है, उसके अंदर दो टेबल स्पून ऑयल डाला है। आप चाहें तो यहाँ घी भी डाल सकते हैं। और अब इसमें मैं डाल रही हूँ छोटे चम्मच जीरा। जीरा हमारा अच्छे से क्रैकल हो जाए तो इसके अंदर ये मैंने बीस कलियां लहसुन की ली थी जिनको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब इसमें से ये थोड़ा सा लहसुन तो मैं अभी डाल दूंगी और बाकी ये जो एक चम्मच मैंने रखा है ये हम जो दूसरा तड़का लगाएंगे उसके अंदर काम में लेंगे। जीरा हमारा क्रैकल हो गया है तो अब मैं ये लहसुन इसके अंदर डाल देती हूँ। और लहसुन बहुत अच्छा लगता है दाल पालक के अंदर, तो थोड़ा अधिक क्वांटिटी के अंदर ही डालिएगा, बहुत मजा आएगा आपको खाने में। लहसुन फ्राई हो रहा है। ये मैंने दो हरी मिर्च ली थी, उनको भी मैंने बारीक काट लिया। और अब इसके साथ मैं इसमें डाल रही हूँ दो मैंने मीडियम साइज के प्याज लिए थे जिनको मैंने बारीक काट लिया, वो भी मैं इसके अंदर डाल देती हूँ। और अब प्याज को हम थोड़ा सा ब्राउन हो जाए इतना फ्राई कर लेंगे। प्याज हल्का गुलाबी हो गया है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये एक चम्मच मैंने अदरक, आधा इंच अदरक के टुकड़े को ग्रेट कर लिया था, तो ग्रेट किया हुआ अदरक मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। आप चाहें तो छोटे छोटे टुकड़े काट करके भी इसके अंदर डाल सकते हैं। तो अदरक को भी हम प्याज, लहसुन, हरी मिर्च के साथ भून लेते हैं। ये देखिए प्याज भी हल्का सा ब्राउन हमारा फ्राई हो गया है। जैसे हम ग्रेवी में बहुत डार्क कर लेते हैं उतना हमें नहीं करना है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ बारीक कटे हुए टमाटर। ये दो मैंने थोड़े बड़े साइज के टमाटर लिए थे, वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। और टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाए उसके लिए मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा नमक। नमक हमने दाल में भी डाला है तो आप ध्यान से डालिएगा, अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल करके और इसको ढक्कन लगा के दो तीन मिनट के लिए हम पकने छोड़ देंगे ताकि हमारे टमाटर जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए दाल भी खूब अच्छे से गल गई। आपको दिख रहा होगा कि एक एक दाना बिल्कुल अलग अलग है, लेकिन ये दाना गल भी गया है। तो ऐसी ही दाल हमको रखनी है कि दाना हमारा अलग अलग भी रहे और गला हुआ भी हो। ये देखिए टमाटर बिल्कुल गल गए हैं। अब इसके अंदर हम अपने दूसरे सूखे मसाले डाल देते हैं। तो थोड़ी सी हम डालेंगे इसके अंदर हल्दी। जब हमने दाल को बॉईल किया था उसके अंदर भी हमने डाल दी थी, तो वन फोर्थ स्पून हम इसमें डालेंगे हल्दी।
आधा चम्मच के करीब मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और आधा ही चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ धनिया पाउडर। और इन सबको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर भून लेंगे ताकि इन मसालों का कच्चापन भी निकल जाए। ये मसाले भी अच्छे से भुन गए हैं, साइड में आपको दिख रहा होगा तेल भी छूट गए हैं। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच कसूरी मेथी, जिसको मैंने क्रश कर लिया है, और थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। और गरम मसाला डालना ऑप्शनल है क्योंकि हमने साबुत मसाला भी गरम मसाला भी डाला था, तो बहुत थोड़ा सा चुटकी भर मैं इसमें डाल रही हूँ गरम मसाला। और इन सबको भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और खूब अच्छा बढ़िया मसाला हमारा भुन करके तैयार हो गया है। सब मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। ये पालक भी मैंने बारीक बारीक काट लिया था। अभी देखने में इतना ज़्यादा लग रहा है पालक, लेकिन अभी थोड़ी सी देर में जब इसमें हीट लगेगी तो ये श्रिंक हो जाएगा। और इसको मैं अभी बिना चलाए ऐसे ही ढक रही हूँ ताकि ये पालक अपना पानी छोड़ दे, फिर इसको हम चलाएंगे। एक मिनट हो गया है, ढक्कन हटा के हम चेक कर लेते हैं। देखिए पालक कितना श्रिंक हो गया है। अब इसको मैं चला लेती हूँ। अभी और भी श्रिंक होएगा ये। और मुझे लग रहा है मैंने कढ़ाई छोटी ले ली है, तो इन सब चीज़ों को मैं थोड़ी बड़ी कढ़ाई के अंदर ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। ये सब चीज़ें मैंने बड़ी कढ़ाई में शिफ्ट कर ली हैं और इसको लिड लगा करके स्लो फ्लेम के ऊपर थोड़ी देर इसको दो मिनट के लिए हम cook होने देते हैं। पालक चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितना पानी पालक ने छोड़ दिया है। इसीलिए पालक को पकाते हुए पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि पालक में अपना पानी बहुत होता है। तो इसको अभी थोड़ी देर हम और cook करेंगे ताकि ये जो पानी है वो सारा एवापोरेट हो जाए। दो तीन मिनट हो गए हैं, पालक को चेक कर लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया मसाले के साथ हमारा पालक भुन के तैयार है। पानी भी इसका ऑलमोस्ट उड़ ही गया है सारा का सारा। मैंने देखा था कि कई बार लोग क्या करते हैं, दाल के साथ ही पालक को बॉईल कर लेते हैं, तो उससे इतना अच्छा टेस्ट दाल पालक के अंदर नहीं आता। आप मसाले के साथ पालक को भूनिए और फिर इसके अंदर दाल मिलाइए तो कई गुना दाल पालक का टेस्ट बढ़ जाता है। एक बार इस तरह से आप बना करके देखिए, आपको बहुत टेस्ट आएगा, बहुत अच्छी लगेगी ये दाल। तो अब ये पालक भी हमारा भुन चुका है, अच्छे से पक चुका है मसाले के साथ। अब इसमें जो हमने दाल बॉईल की थी वो दाल मैं इसमें डाल देती हूँ। जो हमने खड़े मसाले डाले थे उसके साथ ही मैं इसको डाल रही हूँ। और ये देखिए कितनी शानदार हमारी दाल पालक बनके एकदम तैयार है। लेकिन अभी पूरी तरह से तैयार नहीं है, अभी इसका एक तड़का हमको और लगाना है। ये देखिए, देखते ही मन कर जाए कि इसके साथ गरम गरम पराठा, रोटी, तंदूरी रोटी कुछ ही मिल जाए और खूब अच्छा स्वाद इसके अंदर आएगा। दो मिनट ढक्कन लगा के हमने इसको दाल को cook कर लिया है और देखिए कितनी बढ़िया दाल हमारी बनके तैयार है। और आपको इसकी कैसी कंसिस्टेंसी रखनी है उस हिसाब से आप रख लीजिए, लेकिन आप जब भी इसमें पानी डालें तो गर्म पानी डालेगा, ठंडा पानी नहीं डालेगा। और इस समय दाल की कंसिस्टेंसी एकदम ठीक है। इसको चावल के साथ भी खाया जा सकता है, इसको रोटी पराठे के साथ भी खाया जा सकता है। तो अब इसको मैं डोंगे में निकाल लेती हूँ और फिर इसके ऊपर हम लगाएंगे तड़का। तड़का लगाने के लिए मैंने कि तड़का पैन गैस पे रखा है, उसमें दो चम्मच मैंने घी डाल दिया है। घी हमारा गर्म हो जाए, घी गर्म हो गया है, इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा जीरा। जीरा अच्छे से क्रैकल हो जाए। और अब हमने जो लहसुन बचा के रखा था एक चम्मच, वो मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। गैस एकदम स्लो रखेंगे और थोड़ा सा मैं इसमें डाल रही हूँ हींग। तड़के में जरूर डालेगा, बहुत अच्छी लगती है। दो मैं डाल रही हूँ इसमें साबुत वाली लाल मिर्च और इनको हम अच्छे से भून लेंगे। लहसुन हमारा पक जाए, थोड़ा ब्राउन हो जाए। देखिए लहसुन फ्राई हो गया है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और अब मैं गैस बंद करती हूँ और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च, ताकि इसका बहुत अच्छा कलर आएगा। और ये तड़का हमारा तैयार है। ये तड़का मैं दाल के ऊपर डाल रही हूँ। इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है ना इस समय लहसुन और कश्मीरी लाल मिर्च इन सब की। आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा, देखते ही खाने का मन कर जाए, ऐसी बढ़िया ये रेसिपी है। और सर्दियां आ गई हैं, खूब पालक आएगा और हम लोगों का मन करता है कि हम बच्चों को सबको हरी सब्जियां खूब खिलाएं। तो इसमें दाल भी है और पालक भी है, तो एक बहुत पौष्टिक रेसिपी है। तो ज़रूर आप ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। Thank you for watching.